किर्केटर महंदर सिंग धौनी आज रांची में टैनिस खेलते हुए दिखे मैदान में जिस फूर्ती से धौनी दोड़ते हुए दिखे उसे देख वहां मौजूद सभी लोगों ने कहा कि धौनी अब IPL के लिए खुद को पूरी तरह फिट कर चुके हैं रांची के JSCA स्टेडियम में कंट्री क्रिकेट कलब द्वारा टैनिस चेंपियंशिप 2024 का आयोजन हुआ था जिसमें कई खिलाडियों ने भाग लिया था धौनी एक्जिविशन मैच खेलने के लिए पहुँचे थे मैच खेलने के बाद धौनी ने सभी परतिभागियों को खुद के हाथों से सम्मान देकर सम्मानित किया धौनी ने अपना ओटोग्राफ दिया हुआ एक बैट देकर सबको सम्मानित किया चोटे बच्चों को सम्मान देते वक्त जिस तरह से वह जूख कर और बैट कर सम्मान दे रहे थे वह लोगों को खुब भाया धौनी ने कहा कि वह भविस के खिलाडी तयार कर रहे हैं धौनी के साथ मैच खिलने वाले टेनिस खिलाडी सुमीत ने बताया कि धौनी आईपियल को देखते हुए मैच नहीं खेले सुमीत ने बताया कि धौनी का पूरा फोकस फिलहाल आईपियल पर है और वह आईपियल के लिए पूरी तरह तयार है सब्सक्राइब एक कंट्री क्रिके क्लब टेनिस चैंपिंशिप था 2014 का यह स्टार्टिंग एर टोनामेंट था हमारा जिसमें जमसेदपूर, धनबाद, हजाजी बाग से मतलब इन ख्लोस जोन आप बोल सकते हैं ख्लोस स्टेट टोनामेंट था यह जिसमें काफी पार्टिसि प्रपेट करें बट उनका इपिल नजदीक है और रिकवरी कर रहे हैं रिहाब कर तो मेरे यह मेरा जिद था कि नई सारा एक्जिविशन मैच ही खेलिए और बहुत जल्द साथ में फिर अपकमिंग टोनामेंट पार्टिस पर जरूरूर करेंगे बोलें कि आई पेल के बाकी तो उनका जो फिटनेस है वो सभी को दीख रहा होगा कोट पे तो बहुत जल्द आई फिल खेलने जाएंगा तो वहां भी आपका परफॉर्मन बहुत अच्छा ही देखने को मिलेगा अर एक साल आते हैं टेनिस के जी वह जब भी रांची में रहते हैं वह टेनिस खे बच्छों को आवार्ड मिलता है तुसका छलग होता है और अमिताब सर ने जो विजन के साथ यहां पर बागी खेलों का आयवजन रखा था और जब यहां बच्चे खेलते हैं इस जगह को आगे बढ़ते हुए देखके हम सब को खुशी होती है क्या मिताबसद ने जिस विजन के साथ इसके शुरवात कि थी वो आगे बढ़ रहा है the follow-up dot in like share and subscribe